सैफ ने अपनी वेगम करीना का नाम अपने हातों से हता दिया है सैफ ने करीना के साथ रिलेशन्शिप में आने के कुछ दिन बाद ही अपने हातों पर लिखवा लिया था करीना लेकिन अब शादी के बाद सैफ ने करीना का नाम हटा कर किसी और का नाम लिखा लिया है अपने हाथों पर जी हाँ, ये खबर बिल्कुल सच है सैफ अली खान किसी और का नाम ही अपने हाथों पर फ्लॉन कर रहे है अब आप सोच रहे होंगे करीना की जगह कौन हो गया है सैफ का इतना खास वेल तो आप खुद ही देख लीजिए जी हाँ, अपनी होम प्रोडक्शन फिल्म गो गोवा गॉन के लिए सैफ ने करीना का नाम हटा कर कुछ और ही लिख लिया है सैफ ने एक्जाक्टली यहां किसी का नाम लिख रखा है या कुछ और ये तो हम नहीं बता सकते लेकिन जब हमने इस टैटू की हकीकट जानने की कोशिश की तो हमें पता चला सैफ ने अपने लुक और रोल के हिसाब से ये टेंप्ररी टैटू अपने हातों पर लगाया है और करीना का नाम सैफ ने अपने हातों पर ही रखा हुआ है वेल फिल्म के लिए क्या क्या करना पड़ता है वी होप सैफ के ऐसा करने से उनकी बेगम करीना नाराज नहीं हुई होंगी बॉर को नालमान देकर जूम मुंबाई